हलो दोस्तों तो आपको हमारे चैनल पे जो भी वीडियो देखने को मिल रहा है वो आपको अच्छा लग रहा होगा इंट्रेस्टिंग लग रहा होगा और उससे आपको सीखने को मिल रहा होगा ठीक है तो आज भी मैं जो एक क्विस्टेन लेने वाला हूं वो बहुत ही ठीक है तो चलिए जानते हैं कि आज का क्विस्टेन है क्या आज का क्विस्टेन है हमें 30 के हेल्प से कितना लिखना है 6 लिखना है यहां पे आप मैथेमेटिकल ओपरेशन्स लगा दीजिए और मैथेमेटिकल ओपरेशन्स लगा के और आपको इसको 6 बनाना है अभी तक आ देखिए कि क्या आप 3 0 के हिल्प से हम 6 लिख सकते हैं पॉसिबल है या नहीं है अब पॉसिबल तो है पॉसिबल अगर नहीं होता तो मैं आपको एक क्रिस्टिन नहीं देता तो चलिए आप वीडियो को पॉस करके ट्राइब कीजिए मैं आपको सोलूसन बताता हूं अगर न होता है 2 factorial मतलब 2 into 1 तो कितना होता है 2 होता है 3 factorial मतलब 3 into 2 into 1 कितना होता है 6 4 factorial 4 factorial मतलब 4 into 3 into 2 into 1 that is 43012 122024 तो 24 होता है ठीक है तो factorial का मतलब आपको पता चल गया कि factorial का मतलब क्या होता है इस example से पता चल गया होगा यहाँ पर हम लोग वही करने वाले है यहाँ पर क्या करने वाले है 0 factorial यहाँ पर लगा दीजिए और यहाँ पर एड कर दीजिए यहाँ पर भी 0 factorial कर दीजिए और एड कर दीजिए यहाँ पर भी 0 factorial कर दीजिए ठीक है अब दे तो कैसे होगा यहां पर आपको कुछ नजर आया थ्री इसका मतलब मैं इस तीनों पर अगर ब्रैकेट में इनको डाल करके और फैक्टोरियल लगा देता हूं तो क्या अंसर आएगा शिख आजयागा समझ में आया तो सीग देखिए जेरो फैक्टोरियल केतना होता है प्लस वन प्लस वन होल पाक्टोरियल यथी नथिंग बट प्लस फैक्टोरियल मतलब 3 इंटू 2 इंटू 1 याट इस इस लिख त्या है मिलते हैं पिर अगले वडियो में एक नए concept के साथ तब तक के लिए all the best जै हिंद जै भारत